आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसी वायरल चटनी की रेसिपी जो कभी पता नहीं था कि ये चटनी जो कभी हमारी मम्मी, हमारी दादी, नानी बनाती थी, वो आगे चल के इतना वायरल होगा। और यकीन मानिए, खाने में तो इतना टेस्टी है, बहुत ही टेस्टी। किसी भी चीज़ से खाओ, पराठे से, रोटी से, चावल से, बहुत ही टेस्टी। तो आइए फटाफट देखते हैं इसकी रेसिपी। तो एक गैस पे हम पैन चढ़ाएंगे, उसको गरम करेंगे और एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे। और जैसे ये गरम हो जाए ना, तो यहाँ पे टमाटर के दो टुकड़े करके और इस तरह से हम इसमें पैन में डालेंगे। तो मैं यहाँ पे दो टमाटर ले रही हूँ और उसके दो हाफ पीसेस कर लिए। यहीं पे मैं दो यहाँ पे लहसुन की कलियाँ ले रही हूँ। अगर आप लहसुन ज़्यादा खाते हो तो एक दो कली और आप बढ़ा लीजिए और उसको कवर कर देंगे, जिससे कि अच्छे से थोड़ा सा गल सके टमाटर। दो मिनट बाद इसको हम अच्छे से इस तरह से पलट देंगे। अब देखिए यहाँ पे ना थोड़ी सी गलती हो गई मेरे से। यहाँ पे जब टमाटर डाला तो थोड़ा सा हमें नमक डालना था, बट कोई बात नहीं, अभी हम इसको यहाँ पे करेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल कर रही हूँ, जिससे कि टमाटर जो है ना फटाफट गल जाए और अच्छे से कुक हो जाए। और कवर लगा देंगे हम यहाँ पे। दो मिनट बाद फिर से हम इसको अलट पलट कर लेंगे। अलट पलट के अच्छे से हम इसको सेक लेंगे। तो और यहाँ पे जो हमारा जो लहसुन है ये अच्छे से कुक हो गया, नहीं तो ज़्यादा करेंगे तो जल सकता है। तो ये जो चटनी है ना, मोस्टली मेरी मम्मी क्या करती थी, गैस पे या अंगीठी चूल्हे के उसमें ना इसको सेक के टमाटर को बनाया जाता था। तो इस तरह से ये स्मोकी फ्लेवर वाला चटनी बनकर तैयार होता था। अब ये आज की डेट में मॉडर्न ज़माने में लोग पैन में इस तरह से करते हैं। और इस तरह से जब ये टमाटर जब अच्छे से कुक हो जाए ना, तो इसके जो छिलके हैं टमाटर के, जो स्किन बोलते हैं, इसको हम बहुत आसान से, आसानी तरीके से इसको हम निकाल लेंगे। बहुत आसान तरीके से निकल जाता है। अगर एक आध कोई छिलका रह जाए ना तो वो बाद में भी निकल जाएगा, इतना कोई बड़ा इशू नहीं है। तो इसको हम अच्छे से निकाल लेंगे। और इसके बाद हम ये देखो कुछ कुछ रह ही जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको हम बाद में भी हम कर लेंगे। अब हम एक बाउल में अलग, ये हमारा कुक हो गया तो इसको हम निकाल लेते हैं। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हम अच्छे से क्रश कर लेते हैं। या तो स्पून से कर लीजिए या हाथ से कर लीजिए, जैसा भी हो, बहुत अच्छे से ये पिस जाएगा। इसमें हमें ग्राइंडर की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा टमाटर जो है बहुत अच्छे से गल चुका है। अब ये जैसे टमाटर अच्छे से क्रश हो जाए और कुछ एक छिलका रह जाए तो इस बीच पे आप निकाल लीजिए। अब यहाँ पे हम ये जो लहसुन को जो रोस्ट करके रखे थे वो भी यहाँ पे हम इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। बहुत अच्छे से ये मैश हो जाए क्योंकि ये भी गल चुका है। अब यहाँ पे जैसे ये सब अच्छे से क्रश हो जाए तो यहाँ पे मैंने प्याज को बारीक काट के इसमें डाल देंगे। इसी के साथ हरी मिर्च और इस साथ थोड़ा नमक, क्योंकि नमक हमने थोड़ा ही डाला था, स्प्रिंकल किया था। अब यहाँ पे स्वाद अनुसार इसी के साथ ताज़ा हरी धनिया डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये हमारा टैंगी सा चटपटा सा ये वायरल चटनी टमाटर की बनकर हो जाती है तैयार। तो देखिए, यही कहते हैं ना, पुराने ज़माने की रेसिपी थोड़ा सा इसको मॉडिफाई करके बना देते हैं तो ये हो जाता है हमारा चटनी तैयार। अब इसे आप किसी भी चीज़ से खाइए, चाहे पराठे के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, चॉइस इज़ योर. बस ये हमारा चटनी हो गया तैयार। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये रेसिपी अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें।